महाराष्ट्रो में कोरोना के दो नए म्यूटेशन वाइरस ने प्रवेश किया है जो बड़ी मात्रा में लोगों को संक्रमित कर सकता है यह कहना है महाराष्ट्रो मेडिकल काउंसिल के उपाध्यक्ष विकी रुगवानिका जिनोंने महाराष्ट्रो टीवी 24 को यह जान कर दी है उनका क्या कहना है आईए देखते हैं भारत सरकार के कुछ विशेशग्यों द्वारा COVID-19 के जीनों सीक्वेंसिंग यानि कि कुछ म्यूटेशन या नए वेरियंट जो है कुविट-19 के वो भारत सरक देश में आये हैं क्या इसके बारे में स्टडी की गई और इसमें ऐसा पाया गया पुल मिलाकर 10,000 से उपर कुछ सेंपल्स की जांच की गई और उसमें करीब करीब 771 सेंपल्स ऐसे निकले जिनमें की वेरियंट नया कुविड वायरस का वेरिय और तकरीबन 34 सेंपल्स ऐसे थे जो की साउथ आफरीकन वेरियंट के थे अब यह जो नय वेरियंट वायरस होते हैं इनका इंप्लिकेशन क्या होता है इसका मतलब क्या होता है तो इसका मतलब यह होता है कि यह नय म्यूटन वायरस है इनके बारे में और ज्यादा स्टीज चालू है लेकिन कुछ ऐसे वेरियंट है जिनकी ट्रांस्मेबिलिटी याने की संक्रमन शमता जो है वो ज्यादा होती है अब महारास्टर में डो नय वेरियंट आए हैं जो डिटेक्ट हुए है और महारास्टर में केसिस भी बहुत ज्यादा है लेकिन यह ज्यादा नंबर जो cases का है यह केवल इन variant के वज़े से है कि नहीं इसके बारे में भी खोज जो है वो जारी है तक्रीबन 15 से 20 प्रतिशत जो samples है total samples जो test किये गया उसमें ऐसा पाया जा रहा है कि new variant जो है जिसों variant of concern कहते हैं वो ऐसे पाया गया है ऐसा कहा गया है कि जैसे जैसे वाइरस replicate होता है जैसे जैसे एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में दूसरे व्यक्ति से तीसरे व्यक्ति में जाता है जितने बार नया वाइरस पैदा होता है उतने जादा नए mutations के chances बढ़ते जाते हैं तो mutations तो जैसे जैसे संक्रमन बढ़ेगा, mutations बढ़ते जाएंगे, इसलिए ऐसा कहा जाता, experts द्वारा, कि हम अपने आपके जो COVID behavior है, उसको हम संभालें, याने कि जो भी हम एतियास बढ़ते हैं, लेवो sanitizer हो, hand washing हो, या mask हो, अगर हम यह सब करेंगे, तो हमारे इस virus का replication जो है, वो कम होगा, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक कम जाएगा, इसलिए mutations जो है, वो भी कम होगे, तो यह अगर हम COVID behavior को आलंड करें, तो इन mutations से भी बचाओ हो सकता है,